तो हेलो बच्चों, आपका एक बार आपका फिर से स्वागत है। यहाँ पे आपका Pratibha parv आपका जो 2021-22 यानी अभी आपका 17 जनवरी से स्टार्ट होने वाला बच्चों। तो यहाँ पे आपका कक्षा आपका क्या है, आपका यहाँ पे चौथी का, यहाँ पे मैं विषय आपका हिंदी का, यहाँ पे आपका क्या Pratibha parv का पेपर लेके आ चुका हूँ। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे आपको छात्र का नाम भरना है और यहाँ आपको पिता का नाम भरना है और यहाँ पे आपको साला का नाम। तो आपका यही पेपर आपका आने वाला है आपके हिंदी के पेपर में। तो सारे क्वेश्चन आपको पढ़ कर जाने हैं और यहाँ पे जो है सारे के सारे आपको यहाँ पे आंसर सहित आपको आंसर यहाँ पे प्रश्न पत्र आपका दिखाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हर एक क्वेश्चन का आपका यहाँ पे आंसर दिया गया है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपके पंद्रह क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखिए आपका पहला क्वेश्चन आपको क्या दिया गया है, आपको यहाँ पे सबसे पहले बच्चों क्या करना है, आपको एक आपको निर्देश पढ़ना है। यहाँ पे आपको ये कहानी पढ़कर आपको सही उत्तर पर आपको गोला लगाना है, ठीक है। तो देखिए आपका यहाँ पे क्या लिखा है, आपको डायरेक्टली आपको ये आपको पैराग्राफ पढ़ना है और पैराग्राफ पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर लगाना है, ठीक है। तो देखिए क्या लिखा है, तालाब पर पानी पीने कौन आता था। तो इस कहानी को आप कब पढ़ेंगे तो उस तालाब में एक हाथी पानी पीने आता था। देखिए यहाँ पे लिखा है ना, उस तालाब में एक हाथी पानी पीने आता था। तो आंसर आपको यहाँ पे क्या लगाना है बच्चों, आपको यहाँ पे हाथी लगा देना है। इसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या लिखा है, तालाब के किनारे कौन सा पेड़ लगा था। तो आंसर आपको तालाब के किनारे जब इसे पढ़ोगे आप अच्छे से तो यहाँ पे देखेंगे जब वहाँ आया तो देखा कि तालाब रिता हुआ है और पानी की एक बूंद भी वहाँ पे तालाब पे नहीं है। रिता मतलब पानी है ही नहीं। और पास में धरपटक लेटा खर्राटे मार रहा था और हाथी को समझ गया कि इसी आदमी ने तालाब का सारा पानी पी लिया है। और गुस्से में हाथी ने क्या किया, धरपकट धरपटक पटक को जो है सिर से जोरदार चक टक्कर मारी और धरपकट पटक की क्या है, नींद टूट गई। देखिए धरपटक वाला आपने पाठ पढ़ा होगा, उसने आओ देखा ना ताओ झट से हाथी को अपने अंगोछे में बांध पोटली पर बांध लिया और पास में एक बड़ा सा खजूर का पेड़ था। तो यहाँ पे पेड़ कौन सा था, खजूर का पेड़ था। और धरपकड़ ने उसे उठ उखाड़ा और उसका डंडा बनाकर उसमें पोटली से लटका लिया और कंधे पर रखा और आगे चल पड़ा। अब चलिए यहाँ पे आंसर देखेंगे। तो सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे क्या लिखा है, तालाब के किनारे कौन सा पेड़ था। तो अभी हमने पढ़ा यहाँ पे किसका पेड़ था, यहाँ पे देखिए खजूर का पेड़ था। आंसर आपको यहाँ पे क्या लगाना है बच्चों, आपको यहाँ पे खजूर लगाना है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या लिखा है, तालाब का सारा पानी कौन पिया गया था। तो आप जानते हैं यहाँ पे क्या नाम था उसका, धरपटक। तो धरपटक ने सारा पानी पी गया था, हाथी ने तो उसको टक्कर मारा था। तो यहाँ पे आपको क्या लगना है, आपको यहाँ पे आंसर बच्चों धरपटक आपको यहाँ पे लगा देना है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, आपको क्वेश्चन चौथा दिया गया, धरपटक ने हाथी को कहाँ बांध लिया। तो अभी मैंने बताया था किसमें, आपके अंगोछे में बांध लिया था, ठीक है। तो आपको आंसर यहाँ पे अंगोछा लगाना है। और इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पांचवा क्या लिखा है आपको बच्चों, यहाँ पे पेड़ शब्द का आपको पर्यायवाची आपको बताना है। तो पेड़ शब्द का पर्यायवाची आपका यहाँ पे तरु होता है। क्या होता है बच्चों, तरु आपका यहाँ पे सही होगा। और यहाँ पे पहाड़ आपका पर्वत का होता है, जंगल आपका यहाँ पे क्या है, आपका वन का होता है, और दूध आपका दुग्ध, ठीक है, आपका ये अलग हो जाता है। तो यहाँ पे देखिए इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो क्वेश्चन नंबर छः में लिखा है मोहन तीसरी कक्षा में क्या है, नाचता है कि, देखिए सिंपल सी बात है, मोहन तीसरी कक्षा में पढ़ेगा ना कि नाचेगा, ठीक है, नाचा नहीं जाता है। तीसरी कोई कक्षा में आप पढ़ेंगे तो क्या नाचेंगे, नहीं नाचेंगे, क्या करेंगे, पढ़ता है। तो आपको यहाँ पे आंसर आपको पढ़ता में आपको लगा देना है, यहाँ पे पढ़ता आपको लिखना है और यहाँ पे इस वाले स्थान पे। और सातवां क्वेश्चन, प्रभा ने गेंद से डैश डैश है, तो क्या है, प्रभा गेंद से क्या लिखना है आपको, खेलती लिखना है। तो मतलब आपको यहाँ पे ये वाला आंसर आपको लगाना है, ठीक है। इसमें आपको जो क्या करना है, यहाँ पे आपको लिख देना है इस वाले स्थान पे। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडियो अच्छी लगे बच्चों तो वीडियो को लाइक कर दो, साथ में आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको लगातार हर वीडियो के आपके नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुँच सके। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, मोर वन में क्या करता है, तो गाता है कि नाचता है। तो आप जानते हैं बच्चों क्या होगा आपका यहाँ पे, आपका यहाँ पे नाचता हो जाएगा, ठीक है। मोर हमेशा वन में नाचता है। इसके बाद देखिए यहाँ पे नौ नंबर क्वेश्चन, आकाश में तारे डैश डैश का है, तो आपको यहाँ पे क्या है, आपके टिमटिमाते हैं। आंसर आपको यहाँ पे टिमटिमाते में लगाना है। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, पिता के भाई को डैश डैश कहते हैं, क्या कहते हैं, तो पिताजी के भाई को हमेशा चाचा कहते हैं, तो आपको यहाँ पे चाचा आंसर लगाना है। इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे निम्न प्रश्नों के आंसर आपको देना है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपका लिखा है उस जानवर का नाम बताओ जिसकी गर्दन लंबी होती है। तो यहाँ पे आपको मैंने बढ़िया इसका चित्र भी बना दिया है और आपको यहाँ पे लिख भी दिया कि भाई जिराफ, जिराफ की गर्दन सबसे लंबी होती है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारहवां, फलों का राजा किसे कहा जाता है, तो फलों का राजा आपका यहाँ पे किसको कहा जाता है, आम को कहा जाता है, बिल्कुल सही जवाब आपका। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, दो फूलों के आपके नाम लिखना है, तो गुलाब और कनेर या फिर गेंदा, जो आपको अच्छा लगे वो आप यहाँ पे लिख लेंगे, पूरे नंबर आपको मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आकाश का विलोम शब्द क्या है, आंसर बच्चों आपको यहाँ पे पाताल लगाना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, दो नदियों के नाम आपको लिखना है, तो एक आपका गंगा लिख देना है, दूसरा आपको यहाँ पे यमुना लिखना है। तो इस प्रकार से आपको आंसर करना है बच्चों। तो यहाँ पे आपके पंद्रह क्वेश्चन हो चुके हैं और सारे क्वेश्चन का आंसर आपको मैंने बता दिया है। तो ये वीडियो आपको बिल्कुल पसंद आई है तो पसंद आई है बच्चों लाइक करके जाओ और चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ। यदि आपने अदर सब्जेक्ट के नहीं देखे हैं तो जल्दी से वीडियो के प्लेलिस्ट पर जाइए, यहाँ पे आपको सारे वीडियो इस चैनल पर मिल जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।